नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूँ पंकज पचौरी और आज Money Mantra में हम बात करेंगे उन हिंदुस्तानी लोगों की जो या तो देश से बाहर काम करने जाते हैं या देश से बाहर काम करने के लिए बस जाते हैं। और तीसरी एक श्रेणी जो इसमें अब जुड़ती जा रही है वो लोग जो कि देश वापस आना चाहते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान अब तरक्की कर रहा है। हिंदुस्तान 2020 तक देश दुनिया के चार बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में शामिल होगा और इस पर बात करने के लिए दो हमारे साथ में ऐसे खास मेहमान मौजूद हैं। एक ने भारतीय प्रवासी दिवस जो कि इस हफ्ते मनाया जा रहा है उसकी शुरुआत में बहुत बड़ा हाथ उनका रहा है, JC Sharma साहब, जो कि सचिव रह चुके हैं मिनिस्ट्री ऑफ external affairs में और साथ ही कई मुल्कों में हिंदुस्तान की फॉरेन सर्विस विदेश सेवा के लिए तैनात रह चुके हैं। और उनके साथ में है Achala Sharma, जो कि हिंदुस्तान में ब्रॉडकास्टिंग अगर आप कहें हिंदी की तो उसमें जाना माना नाम है। BBC Hindi रेडियो की अध्यक्ष रह चुकी हैं और जानी मानी प्रवासी हैं। जल्दी से अगर हम देखें तो पिछले दो सालों में जब से मंदी का दौर शुरू हुआ है तब से आर्थिक रूप से हिंदुस्तानी प्रवासी की हाल के हालात क्या रहे हैं। और अच्छी खबर ये है जो कि आरबीआई के आंकड़ों से हमारे सामने आई है, वो ये आई है कि हिंदुस्तानी बाहर रहने वाले जो हैं वो अभी भी उतने ही पैसे हिंदुस्तान वापस भेज रहे हैं जितने कि वो मंदी के दौर से पहले से भेजा करते हैं। 2002 से लेकर के अब तक के आंकड़े देखें तो 15.8 बिलियन डॉलर से लेकर के पिछले साल 2008-2009 के जो आंकड़े हैं उसमें कोई बावन बिलियन डॉलर यानी दो लाख उनचास उनचास माफ कीजिए दो लाख अड़तालीस हजार छह सौ करोड़ रुपए जो हैं वो पिछले साल हिंदुस्तानियों ने वापस भेजे। और ये वही लगभग एक आंकड़ा है जो कि हिंदुस्तान की IT industry एक साल में कमाती है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों को आने के लिए। शुरुआत मैं आपसे करूंगा और ये करूंगा कि क्या आपको लगता है कि हिंदुस्तानी प्रवासी उनका उनकी स्थिति बेहतर हुई है मंदी के बाद से, या उन्होंने मंदी की झटक जैसे हिंदुस्तान में झेली वैसे उन्होंने भी बड़े आराम से झेल ली?
<laughs> देखिए पंकज, ऐसा है कि हिंदुस्तानी कहीं भी रहे, भारत में या भारत के बाहर, आ, उसमें गज़ब की जिजीविषा होती है और काम करने की ललक होती है। इस नाते आ, उस पर बहुत ज़्यादा असर नहीं होता। रहा सवाल जो पश्चिमी देशों में पिछले एक साल से मंदी का दौर आया है, अमेरिका में, ब्रिटेन में, बाकी यूरोपीय देशों में, तो जाहिर है जो व्यक्ति वहाँ रहता है, जितनी मार किसी और पे पड़ी है उतनी ही प्रवासी भारतीय पे भी पड़ी है। हज़ारों में सिर्फ अगर ब्रिटेन की बात करूं तो हज़ारों नौकरियां गई हैं लोगों की और उसमें कुछ हज़ार प्रवासी भारतीय भी हैं और हो सकता है अलग अलग क्षेत्र में, जैसे बैंकिंग के क्षेत्र में बहुत चोट पहुँची है लोगों को, IT के क्षेत्र में बहुत सी नौकरियाँ गई हैं। इसी तरह से दूसरे जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं, ऐसे वित्तीय संस्थान हैं, वहाँ बहुत नौकरियाँ गई हैं। तो नौकरी कम होना, ज़ाहिर है कि रोज़गार कम होगा तो सबको सब पर असर पड़ेगा उसका, तो उसका असर तो दिखाई देता है।
उसका असर पड़ेगा।
लेकिन मैंने ये भी पाया बहुत से लोगों में जिनकी नौकरियाँ गई हैं, चूँकि मैंने जब पहला वाक्य कहा था कि हिंदुस्तानी में अजब ललक होती है काम करने की, तो बहुत से ऐसे युवा लोग हैं जिन्होंने कुछ अपना काम शुरू कर दिया है, अपने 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 संगठन बना लिए हैं, वो चाहे कंसल्टेंसी के हों, चाहे वो छोटा मोटा व्यापार शुरू करने के हों, कुछ वेबसाइट के उन्होंने शुरू कर दी हैं अपनी, और चाहे एजुकेशनल हैं, प्रशिक्षण देने की हैं, ट्रेनिंग देने की हैं लोगों को, तो लोग धीरे धीरे कोई ना कोई जुगाड़ का रास्ता ढूंढ रहे हैं।
शुरू कर।
और जुगाड़ उस मायने में नहीं जिस तरह से उसका प्रयोग हम अपने यहाँ भारत में करते हैं, हाँ। जुगाड़ में सही मायने में कि अपने समय का, हाँ, अपने समय का
वैकल्पिक इंतज़ाम।
विकल्प ढूंढ देते हैं।
सही <laughs> अपने समय का सही उपयोग कर सकें, कुछ नया सीख सकें।
हाँ।
और जाहिर है कि महंगाई तो बढ़ी है मंदी के साथ।
चलिए इसके बारे।
Tubar.com.